प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है नर्मदापुरम जिले की चिट्ठी। आलेख तनुज तिवारी, वाचक स्वर संयुक्ता बैनर्जी। नर्मदापुरम जिले में गर्मी के तीखे तेवर जारी है। जहाँ लोग दिन की तपन और लू से परेशान हैं, वहीं रात में भी तापमान बढ़ने से नींद भी प्रभावित हो रही है। यहाँ रात का तापमान 26 से 30 डिग्री के करीब पहुँच गया है। वहीं मौसम वैज्ञानिकों का कहना है कि फिलहाल मौसम का मिजाज ऐसा ही रहेगा। जिले में एक महीने में अट्ठाईस हजार सात सौ उनतालीस किसानों से समर्थन मूल्य पर दो लाख नब्बे हजार टन से अधिक गेहूँ की खरीदी हो चुकी है। समर्थन मूल्य पर खरीदी पंद्रह मई तक होना है। जिले में गेहूँ का उपार्जन 204 केन्द्रों और चना का उपार्जन 26 केन्द्रों पर हो रहा है। चना की खरीदी 25 हेक्टेयर टन से अधिक हो चुकी है। नर्मदापुरम जिला जहाँ गेहूँ की पैदावार में प्रदेश के सभी जिलों में प्रथम स्थान बना चुका है, वहीं चना की पैदावार में भी जिला रिकॉर्ड बनाने की स्थिति में पहुँच गया है। इस बार जिले के किसानों ने पहले के सारे रिकॉर्ड तोड़ते हुए तिरसठ हजार हेक्टेयर में चने की बोनी की है। 25 मार्च से चने की खरीदी शुरू हुई है, जो 21 मई तक जारी रहेगी। जिले में इस बार ग्रीष्मकालीन मूंग की तीसरी फसल की स्थिति अच्छी है। इस बार जिले में दो लाख बत्तीस हजार सात सौ पाँच हेक्टेयर रकबे में मूंग की फसल उत्पादित की जा रही है। ये पिछले साल से चार हजार छह सौ बावन हेक्टेयर ज्यादा है। केंद्रीय ग्रामीण विकास मंत्री गिरिराज सिंह ने नईदिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर इंटरनेशनल सेंटर में मजदूरी से स्वरोजगार तक का सफर तय करने वाली नर्मदापुरम जिले की मीरा यादव और कुंताबाई यादव का पिछले महीने सम्मान किया। ये दोनों महिलाएँ मनरेगा के अंतर्गत पहले मजदूरी का काम करती थी। प्रशिक्षण प्राप्त करने के बाद दोनों ने डेयरी उत्पादन का काम भी शुरू किया। हाल ही में जिले के सिवनी मालवा तहसील में स्थित सीएचसी अस्पताल भीमराव अंबेडकर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र को कायाकल्प अवार्ड के तहत प्रदेश में प्रथम पुरस्कार दिया गया है। अवार्ड के साथ स्वास्थ्य केंद्र को पंद्रह लाख रुपए का नगद पुरस्कार भी मिला है। वहीं सिवनी मालवा सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भी अव्वल रहा है। गौरतलब है कि प्रदेश भर के जिला चिकित्सालय, सिविल अस्पताल, सीएचसी में बेहतर स्वास्थ्य सुविधाओं के आधार पर हर वर्ष कायाकल्प अवार्ड दिया जाता है। मध्यप्रदेश पर्यटन निगम से अनुमोदन के बाद नर्मदापुरम जिले के पर्यटन प्लान को लॉन्च करने की तैयारियाँ जिला प्रशासन ने पूरी कर ली है। योजना की शुरुआत इस महीने के मध्य से होगी। लॉन्चिंग के साथ ही करीब 10 से 12 इवेंट शुरू किए जाएँगे, जिसमें बायोडायवर्सिटी फेस्टिवल, ट्रैकिंग आदि शामिल रहेंगे। शासन ने नर्मदापुरम के पर्यटन विकास और संभावनाओं को लेकर इसे एक जिला एक उत्पादन की योजना में शामिल किया है। जिला प्रशासन ने बावन वीक बावन इवेंट का प्लान तैयार किया है। प्लान के लागू और शुरू होने के बाद पूरे देश में नर्मदापुरम जिले को विश्व पर्यटन के मानचित्र पर नई पहचान मिलेगी।
नर्मदापुरम के सतपुड़ा टाइगर रिजर्व एसटीआर में वन और वन्य प्राणियों की सुरक्षा के लिए अब ड्रोन से नजर रखी जाएगी। इसके लिए एसटीआर प्रबंधन ने ड्रोन टीम का गठन किया है। इस परियोजना को ईगल आई नाम दिया गया है। पन्ना टाइगर रिजर्व के बाद अब एसटीआर ड्रोन से निगरानी की सुविधा वाला मध्यप्रदेश का दूसरा रिजर्व बन गया है। वहीं सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के जंगल में हाल ही में 21 चीतल और 20 बारहसिंघा छोड़े गए हैं। सतपुड़ा टाइगर रिजर्व हमेशा से पर्यटकों के लिए आकर्षण का केंद्र रहा है। यहाँ बाघ, तेंदुआ, हिरण, बारहसिंघा, हाथी समेत कई वन्य जीव पक्षी हैं, जिन्हें देखने प्रदेश और देश के पर्यटक आते हैं। इस बार चीतल और बारहसिंघा के झुंड पर्यटकों को ज्यादा आकर्षित करेंगे। जिले में भी कुपोषण को नियंत्रण में लाने के लिए जनभागीदारी को जोड़ा जा रहा है, जिसमें एक प्लान पोषण मटका भी है। जिले में बीते एक साल में एक हजार चार सौ अड़तालीस कुपोषित बच्चे चिन्हित किए गए हैं। कुपोषित बच्चों को कुपोषण से सुपोषण की ओर लाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। मटके में लोग सामग्री प्रदान करते हैं। ये सामग्रियां कुपोषित बच्चों के काम में लाई जाती हैं। नर्मदापुरम संभाग की सेंट्रल जेल में बंदी कैदियों की गतिविधियों पर नजर रखने के लिए तीन करोड़ की लागत से तीन मंजिला ऊंचा वॉच टॉवर बनाया जा रहा है। राष्ट्रकवि पंडित माखनलाल चतुर्वेदी की जयंती पर पिछले महीने नर्मदापुरम जिले के माखन नगर का गौरव दिवस मनाया गया। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान और प्रभारी मंत्री बृजेन्द्र प्रताप सिंह शामिल हुए। इस मौके पर बाबई का नाम माखन नगर किया गया। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।